नमस्कार साथियों BACS academy में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि हमने पंचायती राज की दो सीरीज पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने पहले में देखा था पंचायती राज का इंट्रोडक्शन देखा था और दूसरी सीरीज में हमने देखा था पंचायती समितियां। आज मैं लेकर आया हूं दोस्तों पंचायती राज संस्थाओं का संवैधानिक दर्जा। तो इसके हम आज क्वेश्चन पढ़ेंगे और जो क्या है बहुत इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। तो आज क्या हम सेशन का आगाज करते हैं एक नए कोटेशन के साथ, जिसमें क्या है लिखा हुआ है कि मंजिल उन्हीं को मिलती है, मंजिल उन्हें नहीं मिलती है जिनके ख्वाब बड़े होते हैं। दोस्तों क्या मंजिल उन्हें नहीं मिलती है जिनके ख्वाब बड़े बड़े होते हैं, बल्कि मंजिल उन्हें मिलती है जो जिद पर अड़े होते हैं। दोस्तों हमें अपनी बस जिद पर अड़े रहना है और आखिरी दम तक, मतलब जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता है तब तक क्या है तैयारी करते रहना है। तो इसी इसी आगाज से हम आज क्या है स्टार्ट करते हैं। इसी कोटेशन के बाद हम स्टार्ट करते हैं आज के सेशन का पहला सवाल। पहला सवाल है दोस्तों, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के रूप में लागू हुआ। इस तिथि 24 अप्रैल को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो आपने देख लिया होगा कि 24 अप्रैल को क्या मनाया जाता है दोस्तों, राष्ट्रीय पंचायत दिवस 24 अप्रैल को। ठीक है, अब बात कर लेते हैं कि जो 24 अप्रैल है कब से, 24 अप्रैल, 24 अप्रैल उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तिरानवे, ठीक है, उन्नीस सौ तिरानवे। अब बात कर लेते हैं कि यह दिवस कब से मनाया जा रहा है, तो हम बता देंगे 2010 से। ठीक है, विश्व युवा दिवस की बात कर लेते हैं दोस्तों कि विश्व युवा दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व युवा दिवस मनाया जाता है दोस्तों कब, 12 अगस्त को। कब मनाया जाता है दोस्तों, 12 अगस्त को। ठीक है, अब हिंदी दिवस की बात कर लेते हैं दोस्तों। हिंदी दिवस की बात कर लेते हैं तो हिंदी दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों, 14 सितंबर को, यानी 14 सितंबर को। ठीक है दोस्तों, 14 सितंबर को। लास्ट ऑप्शन है जो विश्व स्वास्थ्य दिवस यानी डब्ल्यू एच ओ। ठीक है, विश्व स्वास्थ्य स्वास्थ्य दिवस है, यह मनाया जाता है दोस्तों 7 अप्रैल को। दोस्तों कब मनाया जाता है, 7 अप्रैल को। तो हमने देखा कि 24 अप्रैल को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है, तो हमने देख लिया किस अप्रैल, किस दिवस के रूप में, तो राष्ट्रीय पंचायत दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह सवाल आ चुका है दोस्तों कि राष्ट्रीय पंचायत दिवस कब मनाया जाता है। अब सवाल आएगा कि राष्ट्रीय पंचायत दिवस जो 24 अप्रैल को मनाया जाता है, यह कब से प्रारंभ किया गया था मनाना। ठीक है, तो हम बता देंगे कब से प्रारंभ किया था दोस्तों, 2010 से। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल नंबर टू है, सत्ता सचिवालय की चाह चार दीवारी में ही ना बंधी रहे बल्कि चौपालों एवं मोहल्लों तक पहुंचे, हमारी सरकार का यह पूरा प्रयास होगा। उक्त कथन किसका है? मतलब क्या है कि जो सत्ता सचिवालय है, सत्ता सचिवालय की जो चा, चार दीवारी में ना बंधी रहे बल्कि चौपालों एवं मोहल्लों तक पहुंचाए पहुंचाए हमारी सरकार का यह पूरा प्रयास होगा। उक्त कथन किस प्रधानमंत्री जी ने कहा था? तो उक्त कथन किस प्रधानमंत्री जी ने किया कहा था? तो हम बता देंगे बीपी सिंह पहले, दूसरा राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण और अटल बिहारी वाजपेयी। ये तो प्रधानमंत्री रहे नहीं, ना ए ना ए, ठीक है, ना बी और सी तो ऑप्शन गलत हो गया। ठीक है, अब बात पहले ऑप्शन की, तो उन्नीस सौ नवासी, ठीक है, उन्नीस सौ नवासी में कौन रहे थे दोस्तों? बीपी सिंह। बीपी सिंह क्या है हमारे भारत के कौन से प्रधान प्रधानमंत्री थे? आठवें नंबर के दोस्तों। कौन से प्रधानमंत्री, कौन से क्रम के नंबर के थे? आठवें नंबर के प्रधानमंत्री थे। इन्होंने ही क्या बोला था कि सत्ता सचिवालय की चार दीवारी में ही ना बंधी रहे बल्कि चौपालों एवं मोहल्लों तक पहुंचे, हमारी सरकार का यह पूरा प्रयास होगा। उक्त कथन उक्त कथन दोस्तों किसने बोला था? बीपी सिंह ने। यह कब बोला था? ये उस समय किसकी सरकार थी? बीपी सिंह की बोली थी। और उस कब थे प्रधानमंत्री? उन्नीस सौ नवासी में। ऐसा भी पूछ लेता है कि कौन से क्रम के प्रधानमंत्री थे जिन्होंने ऐसा बोला था, तो हम बता देंगे आठवें क्रम के ऐसे प्रधानमंत्री थे। तो ऑप्शन इसका क्या होगा correct? Option A is the correct answer होगा दोस्तों। ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों, आपको अच्छे से रट्टा मार देना है, अच्छे से दो बार एक दो बार इसको क्या है अच्छे से रीड कर लेना है, ऐसे कथन क्या है पूछ लेता है। तो नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं दोस्तों। आज नेक्स्ट सवाल क्या है दोस्तों, तेरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2000 के अनुसार अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण संबंधी प्रावधान किस राज्य में लागू नहीं होंगे दोस्तों? सवाल क्या है, क्या है कि ऐसा ऐसे कौन, कौन सा क्षेत्र है जहां अनुसूचित जनजाति जनजातियों के लिए क्या नहीं है, आरक्षण संबंधी प्रावधान लागू नहीं है दोस्तों। तो पहला हमें पता है कि मध्य प्रदेश में है एस सी एस टीओ के लिए आरक्षण, ठीक है दोस्तों, पता है। उत्तर प्रदेश में भी है, ठीक है दोस्तों, बिहार में भी है। हमें ऑप्शन कौन बचा दोस्तों? ऑप्शन सी, अरुणाचल प्रदेश में क्या नहीं है दोस्तों, क्या नहीं है, किस राज्य में लागू नहीं होंगे? अरुणाचल प्रदेश में, क्योंकि यहाँ क्या है एसटी बहुत कम मात्रा में है, ना के बराबर, इसलिए क्या है, आरक्षण संबंधी प्रावधान नहीं होंगे। सेवन सिस्टर जितने भी हैं, ठीक है, यहाँ क्या है, जनजाति बहुत कम है सेवन सिस्टर स्टेटों में, इसलिए यहाँ क्या है, तेरासीवा जो संविधान संशोधन अधिनियम 2000 के तहत क्या कर दिया था, बोल दिया गया था कि यहाँ अनुसूचित जनजाति क्या है, आरक्षण नहीं होगा दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, option option C is the correct answer, ना ऑप्शन ए ना ऑप्शन बी ना डी। तो correct answer option C is the correct answer दोस्तों। ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है दोस्तों, संविधान संशोधन भी याद रखना है। तो हमें पता है कि जो संविधान संशोधन है कब आया था, तेरासीवें संविधान संशोधन 2000 के तहत ऐसा कर दिया गया था कि जो क्या है अनुसूचित जनजाति आरक्षण संबंधी प्रावधान है कौन से राज्यों में लागू नहीं होंगे। तो हमने देख लिया अरुणाचल प्रदेश जैसे राज्यों में, ठीक है। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं, नगर निगम की संरचनाओं को किन क्षेत्रों में विभाजित किया गया है, किन क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। तो नगर निगम में जैसे आपको पता है इसमें परिषद भी होते हैं, स्थायी समितियां भी होती हैं, इसमें क्या है कमिश्नर आयुक्त भी होता है, ठीक है। तो परिषद है, परिषद है जो इसमें पार्षद चुने जाते हैं, जो क्या है जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। इसमें जो समितियों के अध्यक्ष होते हैं, ठीक है, इन्हें भी चुने जाते हैं, इन्हें भी, और ये जो आयुक्त होता है ये सरकारी अधिकारी होता है, ठीक है दोस्तों। तो इसमें क्या है सभी सम्मिलित होते हैं नगर निगम की संरचना में। तो option D is the correct answer होगा दोस्तों। अगर दोस्तों सेशन समझ में आ रहा है तो फटाफट क्या है वीडियो को शेयर कर दीजिए और लास्ट टाइम तक मेरे मेरे से जुड़े रहिए और पूरा वीडियो देखते रहिए। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं हम। सवाल नंबर फिफ्थ है दोस्तों, वर्ष उन्नीस सौ नवासी में, वर्ष उन्नीस सौ नवासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी, कौन दोस्तों, राजीव गांधी ने पंचायतों के सुधार व सशक्तिकरण में विशेष रुचि ली थी तथा कोमा और की सिफारिशों के आधार पर लोकसभा में कौन सा संविधान संशोधन, चौसठवां संविधान संशोधन विधेयक प्रस्तुत किया था। तो बात ये आ जाती है दोस्तों, सवाल पहले क्वेश्चन में ही सवाल बनता है कि चौसठवां चौसठवां संविधान संशोधन विधेयक जो लाया गया था, सबसे पहला सवाल तो ये बना बनेगा कि यह कब आया। तो हमने देख लिया 1989 में। उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे, तो हमने देख लिया कौन थे, राजीव गांधी। अब बात कर लेते हैं।
की सिफारिशों के आधार पर लोकसभा में क्या किया था? चौसठवां संविधान संशोधन विधेयक प्रस्तुत किया था। तो विशेष रुचि ली थी किसने? एल एम सिंघवी समिति तथा थुंगन समिति, अशोक मेहता समिति, थुंगन समिति, बलवंत राय मेहता समिति, संतानम समिति, इनमें से कोई नहीं। हमें पता है कि दोस्तों एल एन सिंघवी समिति कब आई थी, आपको अच्छे से ज्ञात है। अगर आपने मेरा सेकंड वीडियो देखा होगा पंचायत की समितियों से तो आप इसको बना सकते हैं आराम से। एल एन सिंघवी समिति दोस्तों कब आई थी? एल एम सिंघवी समिति दोस्तों कब आई थी और थुंगन समिति कब आई थी? तो हमें पता है दोस्तों छियासी में आई थी एल एन सिंघवी समिति। और थुंगन समिति कब आई थी दोस्तों? 1988 से नवासी में दोस्तों, ठीक है। तो बात कर लेते हैं उन्नीस सौ अठासी नवासी में आई थी, तो क्या बात कर लेते हैं, विशेष रुचि ली थी तो हमें ज्ञात हो गया है दोस्तों एल एन सिंघवी समिति और थुंगन समिति इसका करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि आपको पता है दोस्तों अशोक मेहता समिति है जो, अशोक मेहता समिति कब आई थी दोस्तों? 1977 में। अब 77 की बात कर रहा है दोस्तों, संशोधन अधिनियम कब आया था? उन्नीस सौ नवासी में। तो एक ऑप्शन गलत हो गया दोस्तों। यहां बलवंत राय मेहता समिति की बात कर रहा है, तो बलवंत राय मेहता समिति दोस्तों कब आया था? 1957 में। तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, क्योंकि संशोधन कब आया था? कब आया था? उन्नीस सौ नवासी में। तो ये तीनों ऑप्शन क्या हो जाएंगे दोस्तों? गलत। Option best option correct is the कौन होगा? ऑप्शन ए, ठीक है। तो करेक्ट आंसर ए। ये बहुत महत्वपूर्ण है सवाल, इसमें तीन सवाल बनेंगे कि यह संशोधन कब आया था, चौसठवां संविधान संशोधन कब आया था? उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है। उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो राजीव गांधी, ठीक है दोस्तों, राजीव गांधी, अच्छे से याद रख लेना। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं दोस्तों। सवाल नंबर सिक्स है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन महिलाओं को आरक्षण प्रदान करता है। अब बात कर लेते हैं तिहत्तरवां संविधान संशोधन की, ठीक है दोस्तों। तो हमें पता है कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब आया था दोस्तों? तो उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है दोस्तों, उन्नीस सौ बानवे में आया था। हाँ, एक बात क्लियर हो गई हमारे लिए, ठीक है। अब एक बात ये भी हुए कि ये जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम आया था।
तो यह लोकसभा में कब पारित किया गया था दोस्तों? कब पारित किया गया था? ठीक है, तो हम बता देंगे दोस्तों 22 दिसंबर को। ठीक है, 22 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को कब किया गया था? लोकसभा में दोस्तों। कब किया गया था, कहां किया गया था? लोकसभा में पारित किया था। अब बात कर लेते हैं राज्यसभा की, तो राज्यसभा में 23 दिसंबर को किया गया था, 23 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को दोस्तों। 23 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को कहां किया गया था? राज्यसभा में। अब बात कर लेते हैं कि राष्ट्रपति ने इस पर साइन कब कर दिए थे दोस्तों। बहुत महत्वपूर्ण सवाल बता रहा हूं, यहां से सवाल आपकी एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो हम बता देंगे दोस्तों 20 अप्रैल, क्या 20 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रपति ने क्या कर दिए थे दोस्तों? इस संशोधन विधेयक पर क्या कर दिए थे? अपने साइन कर दिए थे दोस्तों। क्या कर दिए थे? साइन कर दिए थे। यह विधेयक क्या हो गया था दोस्तों? पारित हो गया था। फिर लास्ट में क्या हुआ, यह पूरे भारत में लागू कब हो गया था? 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को पूरे भारत में लागू हो गया था। ठीक है दूसरे दोस्तों, क्या हो गया था? पूरे भारत में लागू हो गया था 24 अप्रैल को। ठीक है दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? आरक्षण की बात कर रहा है तो कुल सदस्यों का एक चौथाई, कुल सदस्यों का दो तिहाई और कुल सदस्यों का एक तिहाई। तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन में जितने सदस्य रहेंगे टोटल जितने भी, तो उसमें महिलाओं का कितना होगा? कुल सदस्यों का वन थर्ड रहेगा दोस्तों। कितना रहेगा? वन थर्ड रहेगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? Option C is the correct answer. ये भी बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। कितना आरक्षण की सुविधा दी गई है महिलाओं को? वन थर्ड। किस संविधान संशोधन? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे। ये कब आया था? तो उन्नीस सौ बानवे में। यह लोकसभा में कब पारित किया गया? तो 22 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को। ठीक है, राज्यसभा में 23 दिसंबर को दोस्तों। और क्या राष्ट्रपति ने इस पर साइन कब कर दिए थे? 20 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। और यह पूरे भारत में लागू हो गया था 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। इसका correct answer option C is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस अधिनियम में नगरीय प्रशासन, क्या दोस्तों नगरीय प्रशासन के स्पष्ट प्रावधान हैं? भारत सरकार अधिनियम 1919, चार्टर एक्ट सत्रह चार्टर एक्ट 1813, ठीक है, इनमें से कोई नहीं। ठीक है दोस्तों, तो आपको पता है नगरीय प्रशासन के बारे में भारत शासन अधिनियम 1919 और 1935 में बात की गई है। इसमें 1935 ऑप्शन नहीं है, तो इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा? 1919 is the correct answer. नगरीय प्रशासन की बात का प्रावधान कौन से अधिनियम में किया गया है? तो 1919 अधिनियम। Option A is the correct answer दोस्तों। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल नंबर एट, महानगर योजना समिति। महानगर योजना समिति का निर्माण किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया? महानगर की बात कर रहा है दोस्तों। महानगर, जैसे महानगर हमारा कौन सा है दोस्तों? इंदौर। ठीक है, इंदौर मध्य प्रदेश के महानगर कौन कौन से हैं दोस्तों? ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। ठीक है, कौन कौन से हैं ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ। महानगर योजना समिति का निर्माण किस संविधान संशोधन द्वारा किया गया था? तो हम बता देंगे दोस्तों, चौहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत किया गया था। अब बात कर लेते हैं कि चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम भारत में कब आया था? तो उन्नीस सौ बानवे में आया था भारत में। ठीक है दोस्तों, तो इसका क्या है correct answer? Option A is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है नगरीय शासन को संवैधानिक, अब क्या बोल रहा है दोस्तों, नगरीय संसाधन संवैधानिक दर्जा देने का प्रयास पहली बार किस संविधान संशोधन के तहत किया गया था जो असफल रहा? पहली बार की बात कर रहा है दोस्तों, और किसकी? असफल की बात कर रहा है। ठीक है, असफल की बात कर रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर तिहत्तरवा में, ठीक है, तिहत्तरवा में तो क्या है सफल हो गया था, इकहत्तरवा, बहत्तरवा और पैंसठवा। पहली बार का नगरीय शासन की बात कर रहे हैं तो पहली बार पैंसठवा संविधान संशोधन। ठीक है दोस्तों, पैंसठवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी में लाया गया था और यह कैसा हो गया था दोस्तों, पहली बार लाया गया था। प्रयास कैसा किया गया था, पहली बार। ठीक है, और असफल कब हो गया था जी, उन्नीस सौ नवासी में। इस समय भारत के प्रधानमंत्री हमने अच्छे से देख लिया कौन से थे दोस्तों, राजीव गांधी। ठीक है दोस्तों, राजीव गांधी। तो इसका ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन रहेगा option C is the correct answer. दोस्तों अगर सेशन आपको समझ में आ रहा है तो ज्यादा से ज्यादा क्या है वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट सवाल है वर्ष सोलह से 88 में भारत का पहला नगर नगर कहाँ स्थापित किया गया था? नगर नहीं दोस्तों, नगर निगम। क्या? नगर निगम कहाँ स्थापित किया गया था? पहला कलकत्ता, ठीक है दोस्तों, मद्रास, नागौर और गांधीनगर, ठीक है। तो क्या इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? मद्रास में। क्या? मद्रास में किया गया था दोस्तों, जिसे हम आज चेन्नई के नाम से जानते हैं, ठीक है दोस्तों। किस नाम से? चेन्नई के। और किसने पहला नगर निगम स्थापित करवाया था? तो हम बता देंगे दोस्तों, लॉर्ड रिपन ने। क्या दोस्तों? लॉर्ड रिपन ने। इसी उपलक्ष्य में इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? स्थानीय स्थानीय स्वशासन स्वशासन का जनक कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। हमने देखा क्या सोलह सौ सतासी अठासी में भारत का पहला नगर निगम कहाँ स्थापित किया गया? मद्रास में दोस्तों। कहाँ किया गया? मद्रास में। किसने किया था? लॉर्ड रिपन ने। इसलिए इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है, चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा कितने प्रकार की नगर पालिकाओं का प्रावधान किया गया है दोस्तों? ठीक है, आपको अच्छे से पता है। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन थ्री इसका करेक्ट आंसर। ये बताना है आपको मुझे कि वह नगर पालिका कितनी हैं, कितनी प्रकार की हैं और वो कौन-कौन सी हैं, तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है। ठीक है, नगर पालिका के प्रकार, ठीक है दोस्तों, कौन-कौन से प्रकार हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान संशोधन विधेयक तिहत्तरवें संविधान संशोधन का आधार बना? ठीक है दोस्तों, अच्छे से पता है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन का आधार बना, तिहत्तरवा, तिरसठवा सॉरी चौसठवा, इकसठवा, पैंसठवा। ठीक है दोस्तों, तो हमें अच्छे से पता है कि इसका चौसठवा जो संविधान संशोधन आया था, कब आया था? चौसठवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी में उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? तो हमें पता है दोस्तों, राजीव गांधी द्वारा यह यह विधेयक लाया गया था, लेकिन क्या हो गया था ये? ये पूरी तरीके से पारित नहीं हो पाया था। लोकसभा में हो गया था लेकिन राज्यसभा में यह पारित नहीं हो पाया था, तो यह क्या हो गया था? असफल। ठीक है, तो ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन का क्या बना था आधार दोस्तों? कौन सा? चौसठवां संविधान संशोधन। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? Option B is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल नंबर है दोस्तों थर्टी। थर्टी सवाल क्या बोल रहा है? किस संवैधानिक संशोधन द्वारा शहरी बात कर रहा है दोस्तों, शहरी स्थानीय शासन को संवैधानिक, ठीक है दोस्तों, किसकी बात कर रहा है? शहरी, शहरी स्थानीय शासन की। ठीक है, तो ये है चौहत्तरवा, तिहत्तरवा, इकहत्तरवा और बहत्तरवा। हमें पता है, ठीक है, हमें पता है जो शहरी स्थानीय शासन है ये किससे संबंधित है? शहरी चौहत्तरवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे से इसे क्या दिया गया था? क्या दिया गया था? संवैधानिक दर्जा। ठीक है दोस्तों, तिहत्तर में क्या दिया गया था? पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दोस्तों, ये भी कब आया था? उन्नीस सौ बानवे में दोस्तों। <coughs> इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option A is the correct answer. ऐसे सवाल पूछ लेता है, कंफ्यूज ना हो, अच्छे से सेशन को पूरा देखें तो सभी क्वेश्चन आपके क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है, आपके 20 में से 20 नंबर आएंगे दोस्तों, अगर आपने मेरा सेशन पूरे तरीके से अच्छे से देखा लास्ट तक। ठीक है, नेक्स्ट सवाल में बढ़ते हैं। सवाल नंबर 40, यदि कोई पंचायत नियत समय से पूर्व, नियत समय से पूर्व भंग हो जाए तो कितने दिन के अंदर चुनाव कराने अनिवार्य? हमें पता है दोस्तों कि हमारा पंचायत का कार्यकाल कितना है दोस्तों, कितना है? पाँच वर्ष। ठीक है, अगर यह पाँच वर्ष से पहले, पाँच वर्ष से पहले क्या हो जाता है, क्या हो जाती है? पूर्व भंग हो जाती है। ठीक है, हमारी पंचायत पाँच वर्ष पूर्व <coughs> भंग हो जाती है तो क्या हो जाएगा, हमें कितने माह बाद चुनाव कराना पड़ेगा? ठीक है, तो हमें पता है दोस्तों छह माह बाद हमें क्या करवाना पड़ेगा? चुनाव। इससे ज़्यादा नहीं रोक सकते, छह माह के अंदर अंदर हमें दूसरे चुनाव करवाना पड़ेंगे। ठीक है दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B is the करेक्ट आंसर. नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं हम दोस्तों। सवाल, भारतीय संविधान की किस अनुसूची बात कर रहा है, किस अनुसूची में नगर पालिकाओं की शक्तियों एवं जिम्मेदारियों के बारे में बारे में बताया गया है? किसकी बात कर रहा है दोस्तों? नगर पालिका, ठीक है। तो आपको पता है ना तो दसवीं अनुसूची, ठीक है, ना नौवीं अनुसूची, सिर्फ ओनली दो अनुसूची संबंधित हैं। किससे? किससे? ठीक है, एक तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन से और एक चौहत्तरवां। और नगर पालिका की अगर बात करें तो ये बारहवीं बारहवीं क्या है दोस्तों? बारहवीं बारहवीं अनुसूची के तहत आता है शक्तियां एवं इनकी जिम्मेदारी, ठीक है दोस्तों, बारहवीं अनुसूची। अब बात कर लेते हैं, ठीक है, इसकी क्या है ग्यारहवीं अनुसूची, ठीक है, तो इसमें ग्यारहवीं तिहत्तरवां तिहत्तरवें संविधान संशोधन को रखा गया है दोस्तों। क्या तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत इसको क्या ग्यारहवीं अनुसूची में रखा गया है, ठीक है, तिहत्तरवां संविधान। और चौहत्तरवां संविधान संशोधन किसमें? बारहवीं अनुसूची और नगर पालिका बारहवीं अनुसूची, ठीक है। अब ग्यारहवीं विषय, ग्यारहवीं जो अनुसूची है, ग्यारहवीं अनुसूची है, इसमें कितने विषय रखे गए हैं? विषय कितने हैं दोस्तों? उनतीस, ठीक है। कितने विषय हैं ग्यारहवीं अनुसूची में? उनतीस विषय हैं। और बारहवीं अनुसूची में दोस्तों कितने हैं? तो हमें अच्छे से पता है दोस्तों कितने हैं, अठारह, ठीक है दोस्तों, कितने हैं? अठारह। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं, सवाल नंबर सिक्सटीन, भारतीय संविधान के भाग नौ है दोस्तों, भाग नौ का से संबंधित अनुच्छेद, ठीक है दोस्तों, नौ का से संबंधित अनुच्छेद क्या है? थ्री टी क्या 243 पी से 243 जेड जी दो सौ तीन सौ सैंतीस, ये सभी ऑप्शन गलत है दोस्तों, ठीक है, 243 ए से 243 ओ। अब भाग नौ का, अब मैं बता दूं कि भाग नौ में, भाग नौ में क्या है दोस्तों? पंचायतें, ठीक है, क्या है? पंचायतें। अब भाग नौ का में क्या है दोस्तों? नौ का में नगर पालिकाएं, ठीक है, नगर पालिकाएं, ठीक है दोस्तों, नगर पालिकाएं, ठीक है। हाँ, अब इसमें भाग नौ का की बात कर रहा है तो नौ का के अनुच्छेद की बात कर रहा है दोस्तों। नौ का के अनुच्छेद क्या है? 243 पी से जेड जी, ठीक है दोस्तों, ये करेक्ट आंसर होगा 243, 243 पी से 243 जेड जी, ठीक है दोस्तों, आप काउंट कर सकते हो। ऐसे भी पूछ लेता है कि जो जो तिहत्तरवा चौहत्तरवा संविधान संशोधन है, इसमें टोटल कितने अनुच्छेद हैं? तो आप गिन सकते हो, काउंट कर सकते हो। अगर आपको अच्छी गिनती आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि इसमें कितने अनुच्छेद हैं टोटल, ठीक है, किसमें? चौहत्तरवें संविधान संशोधन में, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ऑप्शन सी की, ठीक है। ऑप्शन सी में क्या है? 243 ए से 243 ओ तक, ठीक है। किसकी बात की गई है इसमें? कौन से पंचायतों की बात की गई है, पंचायतों के अनुच्छेदों की बात की गई है। अब बात कर लेते हैं इसमें कुल अनुच्छेद कितने हैं दोस्तों, कुल अनुच्छेद कितने हैं? तो इसमें कुल अनुच्छेद हैं दोस्तों कितने? 16 अनुच्छेद हैं, 243 ए से लेकर 243 ओ तक, ठीक है दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option A is the correct answer, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं, सवाल नंबर है 17। सेवेंटी सवाल क्या बोलता है? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नगर पालिकाओं की शक्तियों एवं जिम्मेदारियों का वर्णन किया गया है? ठीक है, नगर पालिकाओं की शक्ति एवं जिम्मेदारियों का वर्णन किया गया है। तो अनुच्छेद 243 का बी, अनुच्छेद 243 का टा, अनुच्छेद 243 का ढा, अनुच्छेद 243 का सी, इसका आप मुझे क्या है कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। मैंने आपको अनुच्छेद वाले क्या है टॉपिक में बता दिया है, ये पूरे अनुच्छेद आपको पढ़ाए हुए हैं, आप मुझे इसका कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर दीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क है, आपको करके बताना है, कमेंट बॉक्स में इसका रिप्लाई मुझे जरूर देना है और मैं आपको इसका रिप्लाई जरूर दूंगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं, सवाल नंबर है 18, भारत में नगरीय शासन की शुरुआत कब से मानी जाती है? नगरीय शासन की पहला 1690, 1685, थर्ड ऑप्शन है सोलह सौ बानवे और लास्ट ऑप्शन है 1687। तो बात आ रही है किसकी? नगरीय शासन की, ठीक है दोस्तों। तो नगरीय शासन है तो नगरीय शासन हमें पता है स्थापित किसने किया था? लॉर्ड रिपन ने। लॉर्ड रिपन ने कब किया था? सोलह सौ सतासी से 88 में। बात आती है कहाँ, तो हम बता देंगे मद्रास में, जिसे पहला नगर निगम भी बताया गया है। पहला नगर निगम भी बताया गया है कहाँ का? भारत का। ठीक है दोस्तों, कहाँ का? भारत का पहला नगर निगम भी बताया गया है। तो नगरीय शासन की शुरुआत कहाँ से हुई? सोलह से। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट सवाल है, भारत में छावनी परिषद, ठीक है दोस्तों, छावनी परिषद की स्थापना कब हुई थी? बात आ गई है छावनी परिषद की, ठीक है, छावनी परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो हमें अच्छे से पता है दोस्तों कब हुई थी, तो option C is the correct answer. Direct याद रखो कि भारत में जो छावनी परिषद थी तो 2004 में बनाई गई थी। ठीक है दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर होगा option C is the correct answer. जिला नियोजन समिति, जिला नियोजन समिति का गठन किस संविधान संशोधन के तहत? सबसे पहले तो हम याद रख लेते हैं इसका आर्टिकल। जिला नियोजन समिति है जो 243 के जेड जी में इसको रखा गया है। क्या? जिला नियोजन समिति। अब कर लेते हैं बात किसकी, किस संविधान संशोधन के तहत किया गया था? तो जिला नियोजन समिति की बात की गई है तो चौहत्तरवा, तिहत्तरवा संविधान, इकसठवा और बानवेवा संविधान संशोधन। हमें पता है कि चौहत्तरवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत जिला नियोजन समिति का क्या किया गया था? गठन किया गया था दोस्तों। ना तो तिहत्तरवा, ना इकसठवा और ना बानवेवा संविधान संशोधन। तो ये तीनों ऑप्शन क्या हो जाते हैं दोस्तों? गलत। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option A is the correct answer. ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं हम। सवाल पर जाने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है, जिसमें पटवारी, एमपीएसआई, पीईबी फाउंडेशन बैच और एसएससी, जो आप क्या है बहुत अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो और अनुभवी टीचरों के साथ स्टडी कर सकते हो और सिलेक्शन ले सकते हो, जिसकी टाइमिंग है दो बजे से और कब से स्टार्ट हो रहा है दोस्तों? बारह सितंबर से। तो आप अगर ऑफलाइन बैच पढ़ पढ़ना चाहते हो, ऑफलाइन क्लासें लेना चाहते हो तो 12 सितंबर से 12 सितंबर से हमारे ऑफलाइन बैच ज्वाइन कर सकते हो। न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है दोस्तों, कितने बजे से? दो बजे से सात बजे तक। ठीक है दोस्तों, तो आप आप क्या है एडमिशन ले सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल नंबर है, निम्नलिखित में से कौन संविधान के तिहत्तरवें संशोधन में सम्मिलित है? तिहत्तरवा संविधान संशोधन में सम्मिलित है। तो पता है तिहत्तर में क्या क्या है?
जिला पंचायत है, क्षेत्र पंचायत है, ग्राम पंचायत है, ठीक है। तो हमें पता है कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत पंचायतों को त्रिस्तरीय आधार पर बांटा गया था, त्रिस्तरीय आधार पर, ठीक है। हमें पता है कि त्रिस्तरीय आधार कौन-कौन से हैं। ग्राम स्तर पर क्या होगा दोस्तों? ग्राम पंचायत। क्या होगा? ग्राम पंचायत, ठीक है। और दूसरा जो खंड स्तर है, खंड स्तर है, खंड स्तर पर क्या होगा दोस्तों? खंड स्तर पर हमें पता है क्षेत्र पंचायत भी बोल सकते हैं, जनपद पंचायत, जनपद पंचायत, पंचायत, पंचायत समिति भी बोल सकते हैं, पंचायत समिति भी कह सकते हैं और क्षेत्र पंचायत भी कह सकते हैं दोस्तों। क्या कह सकते हैं? क्षेत्र पंचायत भी कह सकते हैं। और लास्ट जो है खंभ, इसका स्तंभ तीसरा कौन सा है? जिला, जिला पंचायत। जिला स्तर पर क्या गठित किया जाएगा? जिला पंचायत। यह स्तर किसने बांटा था दोस्तों? हमें पता है बलवंत राय, बलवंत राय मेहता समिति ने, मेहता समिति ने ऐसा बताया था। और यह मान्यता कब मिली थी? तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत, ठीक है दोस्तों। तो इसके सभी ऑप्शन सही रहेंगे, option D is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कितने नए अनुच्छेद जोड़े गए? बात किसकी हो रही है दोस्तों? तिहत्तरवां संविधान, तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे। हमें पता है इसमें अनुच्छेद कितने हैं, कहां से स्टार्ट होते हैं? अनुच्छेद 243 से अनुच्छेद 243 वो तक गिनोगे तो टोटल संख्या कितनी हो जाएगी दोस्तों? इनकी कुल संख्या हो जाएगी दोस्तों कितनी? कुल, कुल कितनी हो जाएगी? 16। तो ऑप्शन में 16 दिख रहा हो तो फटाफट टिक मार दीजिएगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option B is the correct answer. दोस्तों अगर सेशन आपको समझ में आ रहा हो तो फटाफट इसको शेयर कर दीजिएगा और लास्ट तक मेरे से जुड़े रहिएगा। ऐसे ही अगर वीडियो में आपको ऐसे ही क्वेश्चन देखना है तो मेरा सभी सेशन आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट सवाल है, तेईसवां सवाल है, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम से नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? नगर पालिकाओं की बात कर रहा है दोस्तों, नगर पालिकाओं की, ठीक है। तो हमें पता है कि नगर पालिका, नगर निगम, ठीक है, किस संविधान संशोधन के तहत आए थे? तिहत्तरवा, चौहत्तरवा, पिचहत्तरवा, इनमें से कोई नहीं। तो हमें पता है कि जो नगर पालिका है वो चौहत्तरवा संविधान संशोधन के तहत क्या है, इन्हें संवैधानिक दर्जा दे दिया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option A is the correct answer. तिहत्तर में क्या है, तिहत्तरवा संविधान पंचायतों को संवैधानिक, पंचायतों को संवैधानिक दर्जा देने की बात की गई थी, संवैधानिक दर्जा दिया गया था, संवैधानिक दर्जा दिया गया था दोस्तों, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option A is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं दोस्तों हम। सवाल है, भारत के संविधान में पंचायतों तथा नगर पालिकाओं से संबंध तिहत्तरवा और चौहत्तरवा संविधान संशोधन जब हुए तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे दोस्तों? कब? उन्नीस सौ बानवे में दोस्तों। कब? उन्नीस सौ बानवे में भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो हमें पता है बीपी सिंह, पीवी नरसिम्हा राव, ठीक है, राजीव गांधी और इंदिरा गांधी, ठीक है। उन्नीस सौ बानवे की बात कर रहा है दोस्तों, तो उन्नीस सौ बानवे में कौन से थे प्रधानमंत्री? जब तिहत्तरवां संविधान संशोधन और चौहत्तरवां संविधान संशोधन जब हुए थे, तो उस समय हमें पता है कि पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी, ठीक है दोस्तों। किसकी थी? पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछेगा जरूर आपके एग्जाम में कि जब तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम बिल पास हुआ था तो उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो हमने बता दिया पीवी नरसिम्हा राव। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? Option B is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल है चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा संविधान में कौन सा नया भाग, कौन सा नया भाग की बात कर रहा है दोस्तों? मैंने आपको बता दिया है पहले क्वेश्चन में कि कौन सा नया चौहत्तरवां संविधान संशोधन की बात कर रहा। हमने तिहत्तरवां देखा, तिहत्तर में कौन सा नौवां भाग, ठीक है, नौवां भाग जोड़ा गया था। चौहत्तर में क्या है, नौ कावा भाग जोड़ा गया, ठीक है, नौ का भाग जोड़ा गया, ठीक है, नौ का ऑप्शन दिख रहा है तो भाग नौ का option is the correct answer, C is the correct answer होगा इसका, सी ऑप्शन इसका सही होगा। तो नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल है चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस कब लागू हुआ था? ठीक है दोस्तों, कब लागू हुआ था ये ये पूछ रहा है कि जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे था, यह कब लागू हुआ था? ठीक है, ये आया कब था? चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ उन्नीस सौ बानवे लागू कब हो गया था दोस्तों? एक मार्च उन्नीस सौ चौरानवे। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B is the correct answer. दोस्तों अगर सेशन समझ में आ रहा है तो जल्दी से इसको शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, हाँ, और मेरे साथ बने रहिएगा। नेक्स्ट सवाल पर बढ़िए, बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट सवाल है, चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा भारतीय संविधान में किस नई अनुसूची को जोड़ा गया है? चौहत्तरवां संविधान संशोधन में, ठीक है, तो बता दिया है मैंने, ठीक है, तो इसका तो आप कर ही सकते हो आंसर, या बारहवीं अनुसूची, ठीक है दोस्तों, तो इसका correct answer option D is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं, संविधान के निम्नलिखित में से संशोधन में से किसके अंतर्गत भारत में महिलाओं के लिए ग्राम पंचायतों की बात कर रहा है दोस्तों, ग्राम पंचायतों में 30% स्थान आरक्षित किया गया है, ठीक है, 30% स्थान आरक्षित किए गए हैं, ठीक है। चौहत्तरवें संविधान संशोधन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, बहत्तरवें संविधान संशोधन, ठीक है, और इकहत्तरवें संविधान संशोधन, ठीक है। तो ग्राम पंचायतों की बात कर रहा है तो ऑब्वियसली आप लगा ही दोगे इसका correct answer, option A is the correct answer. अब 50% रिजर्वेशन की बात कर लेते हैं, महिलाओं को 50% रिजर्वेशन कब से प्रारंभ कर दिया गया था देना, ठीक है, तो ये हम बता देते हैं ये कब से कर दिया गया था, 2007 से दोस्तों। कब से? 50% महिलाओं को आरक्षण 2007 से दिया जाने लगा था पंचायतों में, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर क्या है? 2007। और इसका सवाल का क्या है correct answer? Option A is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं, सवाल नंबर 29, संविधान के तिहत्तरवें संशोधन द्वारा पंचायतों को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य निम्नलिखित कौन सी अनुसूची में वर्णित है? सूची में वर्णित है कौन से? तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा कह रहा है, और किसका? पंचायतों की बात कर रहा है दोस्तों, ठीक है। तो तेरहवीं सूची में, बारहवीं, ग्यारहवीं और दसवीं, ठीक है दोस्तों। तो ग्यारहवीं, तेरहवीं अनुसूची हमें पता है सिर्फ ओनली पंचायतों से कौन सी अनुसूची है? ग्यारहवीं, ठीक है, ग्यारहवीं और बारहवीं कौन सी है? नगर पालिकाओं से, ठीक है दोस्तों, बारहवीं, ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन, ये चौहत्तरवां संविधान संशोधन। तो हम तिहत्तरवें संविधान संशोधन, तो ऑप्शन क्या होगा?
ग्यारहवीं। तो option C is the correct answer होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? Option C is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल नंबर थर्टी है दोस्तों, संविधान में तिहत्तरवें संशोधन ने प्रावधान किया। तिहत्तर की बात कर रहा है दोस्तों, तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे की बात कर रहा है। पंचायतों के नियमित चुनाव कराने के लिए सही बात है। इनके क्या है, पाँच वर्ष में, प्रति पाँच वर्ष में इसके चुनाव हो, सही बात है। महिलाओं के लिए सभी स्तरों पर सीटों के लिए आरक्षण की बात की गई है, ये भी हमें पता है, देख लिया है। राज्य वित्त आयोग की संस्तुति के अनुसार पंचायतों को फंड्स का अनिवार्य रूप से हस्ता, मतलब क्या है, टैक्स को कलेक्ट करने की क्या देनी चाहिए, शक्ति देनी चाहिए पंचायतों को, ठीक है। हाँ, ग्यारहवीं अनुसूची के लिए विषयों के संबंध में पंचायतों को शक्ति का अनिवार्य रूप से हस्तांतरण, ठीक है। ये सभी ऑप्शन सही है क्योंकि पंचायतों को नियमित चुनाव कराए जाना चाहिए। सभी स्तरों पर महिलाओं को क्या देनी चाहिए, सीटों पर आरक्षण। राज्य वित्त आयोग की संस्तुति के अनुसार पंचायतों को क्या है, फंड्स का अनिवार्य रूप से क्या कर देना चाहिए, हस्तांतरण। और ग्यारहवीं अनुसूची में जो विषय सौंपे गए हैं, जो विषय सौंपे गए हैं, उनतीस विषय सौंपे गए हैं, उनतीस विषयों के संबंध में पंचायतों को शक्ति का अनिवार्य रूप से हस्तांतरण करना चाहिए। अब ये भी पता होना चाहिए कि जो राज्य वित्त आयोग है, राज्य वित्त आयोग कौन से आर्टिकल में है, तो हमें पता है 243 के, 243 के आई में वित्त आयोग का गठन किया गया है, यानी 243 अनुच्छेद 243 आई में वित्त आयोग के बारे में बताया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, सभी, option D is the correct answer होगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल है 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है, ये हमने देख लिया है पहले ही क्वेश्चन में, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ, ठीक है, कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती दिवस कब से मनाया जा रहा है, ठीक है, कब से शुरू किया गया था, तो इसका करेक्ट आंसर आप अच्छे से जानते हैं। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है तिहत्तरवें संविधान संशोधन का अभिपालन करने वाला पहला राज्य क्या है? दोस्तों किसकी बात हो रही है, अभिपालन का, ठीक है, अभिपालन करने वाला पहला राज्य, पहला राज्य कौन सा है, तो ये हमें पता है मध्य प्रदेश। एक सवाल पूछ लिया है दोस्तों, ठीक है, तिहत्तरवां संविधान की बात कर रहा है। पंचायती राज, पंचायती राज व्यवस्था लागू करने वाला पहला स्टेट अगर ऐसा पूछे तो हम बता देंगे 2 अक्टूबर उन्नीस सौ में राजस्थान के, क्या दोस्तों, राजस्थान के कहाँ, नागौर में क्या किया गया था? पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई थी, सबसे पहला स्टेट था। और फिर सेकंड कौन सा हो गया था दोस्तों? आंध्र प्रदेश। कौन सा? आंध्र प्रदेश। ठीक है दोस्तों, अब हमें ये भी पता है कि हमारे पीएम साहब कौन थे? जवाहरलाल नेहरू। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? Option C is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल नंबर 33, भारतीय संविधान का तिहत्तरवां संशोधन प्रावधान करता है पंचायतों पर प्रशासकीय नियंत्रण हटाना। ठीक है, पंचायतों पर प्रशासकीय नियंत्रण हटाना, पहली बार पंचायती राज का, ठीक है, पंचायती चुनाव की विधि में परिवर्तन का, पंचायत चुनाव को आदेशात्मक तथा लोकसभा एवं विधानसभा चुनाव के समकक्ष बनाने का। तो तिहत्तरवां संशोधन प्रावधान क्या करता है? पंचायतों पर प्रशासकीय नियंत्रण हटाने का, पहली बार पंचायती राज का, ठीक है, पंचायती राज का, पंचायती चुनाव, ये आप बता सकते हो, मुझे पता है, ये आप बता सकते हो जो तिहत्तरवां संशोधन प्रावधान करता है, तो ये आप बता सकते हो अच्छे से इसका करेक्ट आंसर। तो इसका करेक्ट आंसर मैं नहीं बताऊंगा, आप बताओगे मुझे इसका कमेंट बॉक्स में कि इसका करेक्ट आंसर क्या है दोस्तों। ठीक है, बहुत अच्छा सवाल है। अगर आपने अच्छे से पूरी समितियां और सब पूरा इंट्रोडक्शन पढ़ा है और ये थर्ड, थर्ड सेशन भी अच्छे से पढ़ रहे हो, कंटिन्यू देख रहे हो, तो इसका आप बता सकते हो करेक्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल है तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में क्या उन्नीस सौ बानवे में निर्दिष्ट करता है देश में मजबूत एवं जीवंत पंचायती राज संस्थाओं की बुनियादी रखना, जीवन के अधिकार, व्यक्ति की स्वतंत्रता एवं सुरक्षा विधि विधि व्यवसायिक समकक्ष क्षमता एवं बिना भेदभाव के सुरक्षा की गारंटी, ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगार एवं अल्प बेरोजगार वाले पुरुषों एवं महिलाओं के लिए अर्जक रोजगार, रोजगार का सृजन करना। नहीं दोस्तों, ये है इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, देश में मजबूत एवं जीवंत पंचायती राज संस्थाओं की बुनियादी रखना। ठीक है दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option A is the correct answer. दोस्तों अगर आपको सेशन समझ में आ रहा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए दोस्तों, और लास्ट तक मेरे से, मेरे से जुड़े रहिए। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं हम।
नेक्स्ट सवाल है, महिलाओं को पंचायतों में आरक्षण भारतीय संविधान में संशोधन कर, करके दिया गया है, वह कौन सा है? तिहत्तरवा संविधान संशोधन, सतहत्तरवा, चौहत्तरवा और सत्तरवा। तो हम बता देंगे जो महिलाओं को पंचायतों पंचायतों की बात कर रहा है तो आप अच्छे से इसका आंसर टिक कर सकते हैं। पंचायतों की बात करें तो तिहत्तरवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे। ठीक है दोस्तों, कब? उन्नीस सौ बानवे। नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है, भारत में पंचायती राज की विधिवत स्थापना किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत की गई थी? विधिवत विधिवत की बात बोल रहा है तो विधिवत मतलब क्या हो गया? जब उसको संवैधानिक दर्जा मिल गया था, ठीक है, संवैधानिक दर्जा मिल गया था। तो हम विधिवत की बात करें तो ना तो चौबीस चौबीसवा, ना इक्कीसवा और ना चवालीसवा, ये तीनों ऑप्शन क्या हैं? गलत है दोस्तों। तो B option is the correct answer होगा, क्योंकि तिहत्तरवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत क्या कर दिया गया था? पंचायती राज की विधिवत स्थापना में संशोधन अधिनियम द्वारा हुई थी। ठीक है दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं। <coughs> किस संविधान संशोधन द्वारा यह प्रावधान किया गया कि पंचायती राज राज्य सूची का विषय है? पंचायती राज राज्य सूची का विषय है। ठीक है, राज्य सूची का विषय है। तो हम बता देंगे इकसठवां संविधान संशोधन, इक्यानवेवा संविधान संशोधन, एक सौ एकवां संविधान संशोधन। ठीक है, ना तो इक्यानवे संविधान संशोधन भाषाओं से संबंधित है, एक सौ एकवां संविधान संशोधन जीएसटी से संबंधित है। ठीक है दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। ठीक है, पंचायती, ऐसा सवाल आ जाए कि जो पंचायती राज्य है, पंचायती राज्य है किस सूची का विषय है, तो हमें ऑप्शन दिए होंगे राज्य सूची, राज्य सूची, राज्य सूची, संघ सूची, संघ सूची और लास्ट है समवर्ती सूची, समवर्ती सूची। ठीक है दोस्तों, और लास्ट ऑप्शन रहेगा इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो हमें क्या आंसर टिक करेंगे दोस्तों? ऑप्शन ए, बी, सी और डी। तो टिक क्या करेंगे कि पंचायती, पंचायती राज किस सूची का विषय है, तो हमने देख लिया किस सूची का विषय है दोस्तों, राज्य सूची का विषय है। यह किस संविधान संशोधन के तहत आया था? ब-, बताया गया था तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option C is the correct answer. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक को लोकसभा द्वारा कब पारित किया गया? मैंने आपको पहले क्वेश्चन में बता दिया है कि लोकसभा द्वारा कब पारित किया गया। लोकसभा द्वारा कब पारित किया? 22 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को। कब? लोकसभा द्वारा, ठीक है। अब देख लेते हैं राज्यसभा द्वारा कब पारित किया गया। तो राज्यसभा द्वारा कब पारित किया गया? तेईस दिसंबर, तेईस दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को, ठीक है, तेईस दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को। अब प्रेसिडेंट द्वारा कब साइन कर दिए गए? प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट द्वारा साइन, साइन कब कर दिए गए? बीस अप्रैल, बीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को। और संपूर्ण भारत में लागू कब हो गया था दोस्तों? संपूर्ण भारत में लागू कब हो गया था? कब लागू हो गया था दोस्तों? तो हमें पता है 24 अप्रैल, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में संपूर्ण भारत में लागू हो गया था। तो हमने देखा लोकसभा में कब पारित किया गया था, तो 22 दिसंबर को क्या कर दिया गया था? क्या कर दिया गया था दोस्तों? लागू कर दिया गया था, लोकसभा में पारित कर दिया गया था। और फिर देखा हमने राज्यसभा में कब? तेईस दिसंबर उन्नीस सौ तेईस दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को। प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति ने कब साइन कर दिए थे? 20 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को, ठीक है। संपूर्ण भारत में लागू कब कर दिया गया था? 24 अप्रैल दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे को, ठीक है। तो इसका correct answer option A is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल है दोस्तों, तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक पारित हुआ, उस समय प्रधानमंत्री कौन से थे? तो आपको अच्छे से पता है तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब आया था? उन्नीस सौ बानवे। तो उन्नीस सौ बानवे के समय प्रधानमंत्री कौन से थे दोस्तों? तो हमें तो पता है कि ये राजीव गांधी कब थे? उन्नीस सौ अठासी नवासी में थे। और पीवी नरसिम्हा, जवाहरलाल नेहरू उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ तक थे, ठीक है दोस्तों। मनमोहन सिंह भी नहीं थे, तो पीवी नरसिम्हा राव ऑप्शन हमारे पास बचता है दोस्तों, पीवी नरसिम्हा राव उन्नीस सौ बानवे में। और इसी, इन्हीं के समय क्या लाया गया था? तिहत्तरवा और चौहत्तरवा अधिनियम, संशोधन अधिनियम लाया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option A is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत संविधान में किस भाग को जोड़ा गया है? अब उन्नीस सौ बानवे के तहत भाग की बात कर रहा है दोस्तों, कौन सा भाग जोड़ा गया है? तो हमें पता है दोस्तों कौन सा भाग जोड़ा गया है, भाग नौ, ठीक है, भाग नौ। तिहत्तरवें में कौन सा जोड़ा गया है दोस्तों? भाग नौ, ठीक है। चौहत्तरवें में कौन सा जोड़ा गया है दोस्तों? भाग नौ का, ठीक है, नौ का अब बात कर लेते हैं अनुसूची की, ठीक है। तो अनुसूची कौन सी जोड़ी गई थी दोस्तों? अनुसूची अनुसूची कौन सी जोड़ी गई थी? इसमें ग्यारहवीं और इसमें बारहवीं, ठीक है। अब विषय देख लेते हैं दोस्तों कि इसमें कितने विषय हैं, इसमें कितने विषय हैं, तिहत्तर में कितने विषय हैं, उनतीस विषय हैं, और इसमें चौहत्तर में दोस्तों अठारह। अच्छे से याद हो गया होगा आपको, ठीक है दोस्तों। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा option C is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं दोस्तों। सवाल नंबर 41 है, किस संविधान संशोधन द्वारा त्रिस्तरीय पंचायती राज्य की स्थापना हुई थी? त्रिस्तरीय किसकी बात कर रहा है दोस्तों? त्रिस्तरीय, ठीक है। अब त्रिस्तरीय मैंने आपको बता दिया गया है कि त्रिस्तरीय कौन-कौन सी, त्रिस्तरीय जैसे गांव स्तर पर, ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत दोस्तों, ठीक है। विकासखंड स्तर पर, विकासखंड स्तर पर जनपद पंचायत, जनपद पंचायत या पंचायत समिति दोस्तों, पंचायत समिति, और जिला स्तर पर दोस्तों, जिला स्तर पर जिला पंचायत, जिला पंचायत, ठीक है दोस्तों। यह किसने बोला था? B R B R Mehta समिति, मेहता समिति कब आई थी? कब आई थी? 1957 में दोस्तों, 1957 में इसने त्रिस्तरीय आधार पर बांटा था पंचायतों को, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B is the correct answer. तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत ना तो ऑप्शन ए रहेगा, ना सी रहेगा, ना डी, तो option B is the correct answer, ठीक है दोस्तों। तो नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं दोस्तों, सवाल नंबर 42, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे कब लागू हुआ था? लागू की पूछ रहा है कि दोस्तों लागू कब हुआ था, ये हमने पढ़ लिया है, ठीक है दोस्तों। कब हुआ था लागू? 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से, ठीक है। और पंचायती राज दिवस ये भी देख लिया कि 24 अप्रैल कब से, 24 अप्रैल को, 24 अप्रैल को क्या मनाया जाता है दोस्तों? क्या मनाया जाता है? पंचायती राज दिवस, पंचायती राज दिवस। यह कब से मनाने लगा लगे थे दोस्तों? 2010 से क्या मनाने लगे थे? पंचायती राज दिवस नियमित रूप से, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option D is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं 43, भारतीय संविधान के किस भाग में पंचायतों के बारे में बताया गया है? भाग फिर पूछ रहा है पंचायत, तो भाग नौ is the correct answer होगा। ठीक है दोस्तों, पंचायतों के बारे में भाग नौ में और नगर पालिकाओं के बारे में, नगर पालिकाओं के बारे में भाग किसमें? भाग नौ का में। ठीक है दोस्तों, किसमें? नौ का में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option C is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं। सवाल नंबर है 44, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा भारतीय संविधान में किस अनुसूची को जोड़ा गया? अब फिर वो रिपीट क्वेश्चन पूछ रहा है कि कौन सी अनुसूची को जोड़ा गया तिहत्तरवें संविधान। अगर तिहत्तर की पूछ रहा है, तिहत्तर में कौन सी अनुसूची को जोड़ा गया था दोस्तों? ठीक है, ग्यारहवीं अनुसूची। अगर चौहत्तर में पूछे तो बारहवीं अनुसूची। ठीक है दोस्तों, कौन सी? बारहवीं अनुसूची। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? Option B is the correct answer. Next सवाल पर बढ़ते हैं दोस्तों। सवाल नंबर है, भारतीय संविधान में उल्लेखित ग्यारहवीं अनुसूची में कुल कितने विषय हैं? दोस्तों ये भी बता चुका हूं कि इसमें टोटल जो अनुसूची है, ग्यारहवीं अनुसूची है, इसमें कितने विषय हैं? उनतीस विषय। ठीक है, अब बारहवीं जो अनुसूची है इसमें कितने विषय हैं दोस्तों? कितने विषय हैं? अठारह। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? उनतीस। Option D is the correct answer होगा। ठीक है दोस्तों, इस सभी क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट सवाल हैं और ये आपके एग्जाम में आने की पूर्ण संभावना है, इसलिए आप ये सभी क्वेश्चनों को अच्छे से अच्छे से पढ़ लेना। ठीक है, और कोई भी क्वेश्चन स्किप मत करना, जब तक पूरा वीडियो आपको क्या है स्किप करके मत देखना, अच्छे से देखना है इसको पूरा वीडियो। ठीक है, नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं हम। सवाल है, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में पंचायतों की शक्तियां व जिम्मेदारियों का उल्लेख किया गया है? तोड़ मरोड़ के क्वेश्चन पूछ रहा है कि किस अनुसूची में पंचायतों की शक्तियां, ठीक है, तो पंचायतों की सूची तो हमें पता है तो क्या, क्या है, ग्यारहवीं अनुसूची में। ठीक है, हाँ, अगर जैसे मान के चलो नगर पालिकाओं की शक्तियों के बारे में पूछता तो हम बता देते क्या, बारहवीं। ठीक है दोस्तों, तो करेक्ट आंसर क्या है, क्या है, Option A is the correct answer. भारतीय संविधान के भाग नौ में पंचायतों पंचायतों के बारे में वर्णन है, इससे संबंधित अनुच्छेद क्या है? पंचायतों के बारे में वर्णन है, तो वर्णन है 243 से 243 ओ, 243 से 200, 242 से 242 क्यू, 243 बी से 243 जेड जी, इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, ऑप्शन ए। इसमें क्या होगा? 16 अनुच्छेद हैं 243 से 243 ओ तक, ठीक है। क्या है इसमें? क्या है? ग्राम पंचायत है, ग्राम सभा, सॉरी ग्राम सभा है, ठीक है दोस्तों। हाँ, और इसमें क्या है दोस्तों, जो ऑप्शन सी है, ऑप्शन सी किसमें, ये किसके लिए है? नगर पालिकाओं से संबंधित, नगर पालिकाओं से संबंधित क्या है दोस्तों? पालिकाओं से संबंध क्या है? अनुच्छेद हैं 243 पी से 243 जेड जी, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। इसमें टोटल कितने अनुच्छेद हैं? कुल 16, कुल 16 अनुच्छेद सम्मिलित हैं दोस्तों, ठीक है दोस्तों। हाँ, इसका तो मैंने आपको आंसर वो दे दिया है, कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना कि इसमें कितने अनुच्छेद दिए गए हैं नगर पालिका के लिए, ठीक है। तो नेक्स्ट सवाल पर बढ़ते हैं हम। सवाल नंबर 48, पंचायती राज विषय है। ये भी बता दिया गया है कि पंचायती राज क्या है, सिर्फ राज्य इस पर कानून बना सकती है, तो राज्य सूची का क्या है, यह विषय है, ठीक है दोस्तों। पंचायती राज किसका विषय है, किसका विषय है? राज्य सूची का। Option C is the correct answer. ना तो संघ सूची का हो सकता है, ना समवर्ती सूची का है, ठीक है, इनमें से कोई नहीं दोस्तों, ठीक है। हाँ, लास्ट है सवाल कि पंच भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में पंचायतों की शक्तियां व जिम्मेदारियों का वर्णन है? शक्तियां और जिम्मेदारियों की बात करता है तो ऑप्शन जो अनुच्छेद जी है, अनुच्छेद जी, अनुच्छेद 241, अनुच्छेद 200, 242 और अनुच्छेद 243 का ओ। आपको पता है कि जो अनुच्छेद 243 है यह क्या करता है? पंचायतों की शक्तियां, मतलब क्या है, पंचायतों की शक्तियों के बारे में बता है। जी क्या किसके बारे में? निर्वाचन के बारे में बताया है अनुच्छेद जी में, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D is the correct answer, ठीक है दोस्तों। तो अगर दोस्तों सेशन आपको अच्छा लगा है और अच्छा लग भी रहा है तो बस एक बार और शेयर कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, और मेरे साथ जुड़े रहिएगा। इस सेशन का इस सेशन का दोस्तों लास्ट सवाल रह गया है बस, ठीक है। तो इसके लास्ट सवाल देखेंगे हम। लास्ट सवाल है, किस संविधान संशोधन द्वारा यह प्रावधान किया गया है कि जिन राज्यों की आबादी 20 लाख से कम है वहां द्विस्तरीय पंचायती राज की स्थापना की जाएगी। दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण सवाल है ये लास्ट, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों आईएमपी कि 20 लाख से कम है जिन राज्यों की आबादी 20 लाख से कम है वहाँ क्या द्विस्तरीय पंचायती राज की व्यवस्था की जाए। ऐसा कौन सा अनुच्छेद बोलता है? तिहत्तरवां संविधान संशोधन। और द्विस्तरीय की बात कौन सी समिति बोलती है? तो हमें पता है द्विस्तरीय की कौन सी, अशोक मेहता समिति बोलती है। ठीक है दोस्तों, कौन सी बोलती है? अशोक मेहता समिति। ये भी हमें पता है कि दोस्तों ये कब आई थी, 97 में। ये भी पता है कि इसने अपनी रिपोर्ट कब की थी, 1978 में। ठीक है दोस्तों, अब हमें ये भी पता है कि इसने जो दो स्तर थे, दो स्तर कौन से थे, दो स्तर कौन से थे, ठीक है, तो हमें ये पता है और अच्छे से बता देंगे। एक स्तर था मंडल पंचायत, ठीक है, मंडल पंचायत, ठीक है, और लास्ट जो स्तर था जिला परिषद, ठीक है, जिला परिषद। इसने किसको, एक जो स्तंभ होता है त्रिस्तरीय पंचायत का, ग्राम पंचायत, ठीक है, ग्राम पंचायत को इसने क्या क्या पंचायत का तीसरा स्तंभ नहीं माना था, ठीक है। तो ये याद रखना है, 20 लाख से कम हो, 20 लाख से कम है वहां द्विस्तरीय पंचायती राज की व्यवस्था की जाएगी। ऐसा कौन सा संविधान संशोधन बोलता है? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे। और द्विस्तरीय समिति की बात की थी तो ये भी देख लिया हमने किसने की थी, अशोक मेहता समिति। ये भी देख लिया कब आई थी, इसने अपनी रिपोर्ट कब प्रस्तुत की थी और कौन से दो स्तर हैं। दोस्तों आज का सेशन यहीं खत्म होता है। अगर दोस्तों मेरा सेशन आपको अच्छा लगा हो, ठीक है, तीन सेशन पढ़ा चुका हूं, अगर तीन सेशन आपने कंटिन्यू अच्छे से देखे हैं तो क्वेश्चन कहीं बाहर नहीं जाएंगे, पूरे क्वेश्चन आपको यहीं से बन जाएंगे। तो दोस्तों बस आपसे यही है रिक्वेस्ट है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए और सब्सक्राइब करते रहिए। आज के लिए इतना भी, जय हिंद दोस्तों।